दोस्तों, तीन दिन पहले मैंने आपसे Twitter पे एक क्वेश्चन पूछा था who wants a video on alien worlds और काफ़ी लोगों ने रिस्पॉन्स दिया कि उनको alien worlds के ऊपर वीडियो चाहिए। दोस्तों alien worlds wax पे एक और गेम है, बिल्कुल वैसे ही जैसे आर प्लैनेट को मैंने कवर किया है, इस वीडियो में मैं alien worlds को कवर करूंगा और इस वीडियो का मोटिव होगा कि सिंपल से सिंपल चीज़ पे हम फोकस करें। alien worlds जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो सकता है, बट मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि आप लोगों को जो प्राइमरी फोकस है गेम का कि आपको कैसे वहाँ से अर्न करना है, सिर्फ उसी पे फोकस रखते हुए मैं आपको ऐसे टूल्स बताऊंगा, ऐसी शीट्स दिखाऊंगा जिससे आप इजीली गेम को समझ पाएंगे और अपने प्राइमरी फोकस यानी कि गेम में से अर्निंग कैसे निकालनी है उस पर फोकस कर पाएंगे। अब alien worlds मैंने पहली बार नहीं मेंशन किया है अपने चैनल पर, ये पुराना वीडियो है जो मैंने आपके लिए मार्च में बना दिया था। alien worlds, आर प्लैनेट और बीटीसी ओरिजिन्स तीन ऐसे प्रोजेक्ट थे वैक्स बेस्ड जिनको मैंने मार्च में ही आप लोगों के साथ शेयर कर दिया था। Top three NFT projects on wax करके एक वीडियो बनाया था मैंने। उस टाइम पे alien worlds बाइनेंस पर लिस्टेड नहीं था, बाइनेंस के साथ कोई पार्टनरशिप की अनाउंसमेंट नहीं हुई थी और आर प्लैनेट जो आज जिस स्टेज पे है उस टाइम पे अपने लोएस्ट प्राइसेस पे ट्रेड कर रहा था। तो अगर आपने अभी तक ये नहीं समझा है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करने का क्या फ़ायदा है, तो सिंपल सी भाषा में फ़ायदा आप लोगों का है। अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं, वीडियोस रेगुलरली देखते हैं, तो इस टाइप के वीडियोस जो मैंने कई सारे शेयर किए हैं, अगर आपको वो टाइम पे मिल जाते हैं तो आप अच्छी खासी उनसे अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। तो वीडियो को पॉज करिए, सबसे पहला काम करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिले जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं। और साथ ही साथ मुझे Twitter पे भी फॉलो करना मत भूलिए क्योंकि मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स Twitter पे शेयर करता हूँ। और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज़रूर फॉलो कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे आप फ्री में crypto अर्न कर सकते हैं। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हैं, यहाँ पे आके अगर आप चैट करते हैं मेरे ग्रुप पे तो आपको डस्ट टोकन मिलते हैं चैट करने पर। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट है, अपना वॉलेट वैक्स का यहाँ पे सिंक करेंगे, डस्ट टोकन आप यहाँ पे माइन करेंगे और उसको आप वैक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से हमेशा यही कोशिश है कि कैसे कम्युनिटी की हेल्प किया जाए और वही सारे तरीके मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ, चाहे वो टेलीग्राम पे हो, चाहे वो Twitter पे हो, चाहे वो यूट्यूब वीडियोस के जरिए हो। अब आर प्लैनेट को मैं ऑलरेडी तीन पार्ट्स में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। आर प्लैनेट के आप देख सकते हैं पुराने वीडियोस, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ये ऐसा गेम है जहाँ से आप मैसिव अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। बट यहाँ पे इस टाइम पे आपको थोड़ी बहुत यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। सत्तर से अस्सी डॉलर आपके इनिशियल लगेंगे अगर आप आर प्लैनेट में अभी फ़िलहाल स्टार्ट करना चाहते हैं। मगर alien worlds एक ऐसा ब्लॉकचेन गेम है वैक्स पर जो आप मिनिमल से मिनिमल एक दो सेंट की इन्वेस्टमेंट से भी स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप धीरे धीरे करके वैक्स एक्यूमुलेट कर सकते हैं। तो इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, ऑलमोस्ट फ्री है। एक दो सेंट के अंदर ही आप यहाँ पे mining स्टार्ट कर सकते हैं। एटॉमिक हब पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे जो टूल्स मिल रहे हैं जिनके थ्रू आप mining कर सकते हैं alien worlds के अंदर, इनकी कॉस्ट आप देख के देखेंगे तो पॉइंट वन वन wax है, जो कि फ़िलहाल डॉलर्स में है सिर्फ दो सेंट। तो सिर्फ एक ही टूल से अगर आप चाहें तो यहाँ पे mining स्टार्ट कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो ज़रूर एंड तक देखिए। अब दोस्तों एलियन वर्ल्ड जो है वो दुनिया का टॉप ब्लॉकचेन गेम बन चुका है। दो लाख तीस हज़ार यहाँ पे पिछले चौबीस घंटे में आप देख सकते हैं एक्टिव यूज़र्स हैं। डैप रडार पे आप देखेंगे तो नंबर वन रैंकिंग पे है alien worlds. और इतनी बड़ी कम्युनिटी गेम की बनी है बाइनेंस के साथ पार्टनरशिप करने के बाद। तो बाइनेंस पे alien worlds का जो टोकन है TLM, जिसकी आप mining करते हैं, वो लिस्ट हो चुका है। और alien worlds TLM का टोकन अभी प्राइस चल रहा है पॉइंट वन फोर सेंट्स, यानी कि चौदह सेंट्स। तो alien worlds का जो मेन फेज़ वन में जो कंसेप्ट है जिस पे आपको फोकस करना है वो है TLM की mining, यानी कि आप टूल्स यूज़ करके alien worlds की जो वेबसाइट है, जो गेम है, वो खेल सकते हैं और वहाँ पे आप TLM mine करते हैं। जितना आप TLM mine करेंगे वो आपके पास इकट्ठा होता रहेगा और उसको आप एक्सचेंज कर सकते हैं wax में एल्कॉर एक्सचेंज के ज़रिए। एल्कॉर एक्सचेंज पे आप देख सकते हैं TLM ट्रेड कर रहा है ईथर और wax के पेयर्स में, तो आप इसको ईथर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं जो कि आर प्लैनेट की करेंसी है। और फिलहाल जो रेट चल रहा है यहाँ पे TLM wax का वो लगभग एक wax चल रहा है एक tlm token का। तो wax टोकन्स अगर आप एक्यूमुलेट करना चाहते हैं तो TLM की mining करके उनको सेल करना, wax में डस्ट की mining करना, ये बहुत अच्छे तरीके हैं धीरे धीरे करके अपना wax का जो बैग है उसको बिल्डअप करने के लिए। अब चलते हैं alien world की वेबसाइट पे। तो ये है main home page, largest decentralised app on earth, जैसे मैंने आपको बताया है नंबर वन है, ढाई लाख के आसपास alien worlds के फ़िलहाल जो है प्लेयर्स हैं। तो अगर आप डिटेल में alien worlds के रोड मैप में जाएंगे, अगर इनका वाइट पेपर पढ़ेंगे, ब्लूप्रिंट पढ़ेंगे, तो काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अभी आपको बहुत कंफ्यूजिंग लगेगी। इसलिए ये जो पहला मेरा वीडियो है इस पे हमारा फोकस सिर्फ TLM mining के ऊपर रहेगा और किसी चीज़ पर अभी आप ध्यान मत दीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इसको अभी पढ़ेंगे उतने ज़्यादा ही कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि काफ़ी कुछ है गेम में जो अभी आना बाकी है। जैसे मैंने आपको बताया कि फर्स्ट फेज़ चल रहा है गेम का और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फोकस है अभी TLM mining का। अब बाइनेंस के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप हो चुकी है, न्यू प्लैनेट बाइनेंस, तो alien worlds पे एक और प्लैनेट इंट्रोड्यूस किया जाएगा, बाइनेंस की मिशंस होंगी वहाँ पे। इन सब की डिटेल्स हम इसमें डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये अभी रोड मैप में काफ़ी पीछे हैं, अभी तक इस पे काम करना शुरू नहीं किया गया है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं रोड मैप अगर आप पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि इसमें mining के अलावा, टूल्स के अलावा यहाँ पे वेपन्स इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। यहाँ पे थंडरडोम करके एक बैटल अरीना है जो यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाएगा। पीवीपी मोड यानी कि player versus player mode introduce किया जाएगा। तो काफ़ी कुछ है इस गेम के अंदर अभी डेवलप होने के लिए और ये सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट फेज़ है। जो जो चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं रोड मैप में, और जो अभी पेंडिंग है नियर टर्म में जो इम्प्लीमेंट होने वाली हैं वो सारी यहाँ पे दी हुई हैं। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ हाईलाइट करना चाहूँगा, यहाँ पे एक है daily allocation to land owners claim function to become automated. तो TLM mining के अलावा यहाँ पे एक चीज़ है जो बहुत क्रूशियल है, वो है alien worlds के ऊपर लैंड ओन करना। अब लैंड जो है उसकी सेल ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है और वो काफ़ी टाइम पहले ही हो गई थी कंप्लीट। उस टाइम पे मैंने एक लैंड परचेज़ करी थी और उसका बेनिफिट मुझे ये मिला है कि वो जो लैंड है वो उस टाइम पे 100 या डेढ़ सौ डॉलर की इन्वेस्टमेंट थी। सौ डेढ़ सौ डॉलर के अंदर मुझे वो लैंड मिली थी। सिर्फ 3000 ही लैंड प्लॉट्स अवेलेबल हैं alien worlds के। काफ़ी टाइम तक, काफ़ी महीनों तक उसका प्राइस 300, 400, 500 डॉलर तक चलता रहा। बट अब जब से बाइनेंस के साथ पार्टनरशिप हुई है, लैंड प्राइसेस जो हैं वो शूट कर चुके हैं और आज की डेट में अगर आप लैंड देखेंगे तो मिनिमम से मिनिमम लैंड आपको साढ़े पाँच हज़ार डॉलर की मिलेगी। और जो लैंड मेरे पास है, जो मुझे बाय लक एलोकेट हुई थी, वो यहाँ पे देखेंगे आप, उसके प्राइसेस देखेंगे, वो एक रेयर लैंड है और यहाँ पे उसका जो मिनिमम प्राइस है, जो लास्ट सेल्स मैं आपको दिखाऊं कि क्या सेल हुई है, कितने पे सेल हुई है, तो लास्ट सेल अगर आप जाके देखें तो लास्ट सेल हुई है यहाँ पे तीस हज़ार डॉलर की। बट ऑब्वियसली ये प्रीमियम सेल थी क्योंकि ये मिंट वन है। बट यहाँ पे एवरेज सेल आप देख सकते हैं, जो लास्ट सेल फेब्रवरी में दिखा रहा है वो तीन हज़ार डॉलर की है। बट क्योंकि ये रेयर लैंड है और जो आपको बेसिक सी लैंड अभी जो मिल रही है वो पाँच हज़ार डॉलर की मिल रही है, तो मैं एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे दस से पंद्रह हज़ार डॉलर की लैंड है जो फ़िलहाल मेरे पास है। और मेरी इन्वेस्टमेंट थी सिर्फ डेढ़ सौ डॉलर। और लैंड ओन करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको एलोकेशन मिलती है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको कमीशन दी जाती है, जितनी भी TLM mining होती है उसकी कमीशन एलोकेट होती है। और साथ ही साथ alien worlds भी कुछ TLM जो है वो डेली लैंड ओनर्स के लिए रिजर्व करके रखते हैं और वो सारे लैंड ओनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है। फिलहाल जो डिस्ट्रीब्यूशन चल रही है वो 10 दिन में एक बार की जाती है, बट इसको ये ऑटोमेट करेंगे और डेली जो भी TLM है जो मेरी लैंड के लिए एलोकेटेड होंगे वो मैं क्लेम कर पाऊँगा। तो ये एक बहुत अच्छी पैसिव अर्निंग अपॉर्चुनिटी है। अगर आप लैंड अफोर्ड कर सकते हैं तो डेफिनेटली लैंड की तरफ टारगेट करिए, लैंड को ख़रीदने की कोशिश करिए, क्योंकि यहाँ पे अभी की डेट में मुझे लगभग 500 से 600 TLM हर 10 दिन में सिर्फ लैंड होल्ड करने के लिए मिलते हैं और जो लैंड के ऊपर mining होती है उसकी कमीशन मैं अपनी अलग से सेट कर सकता हूँ। तो पैसिव इनकम जनरेशन के लिए ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है alien worlds में लैंड ओन करना। बट हर कोई लैंड ओन अभी नहीं कर सकता, काफ़ी एक्सपेंसिव हो चुकी है। तो अभी हम सिर्फ फोकस करेंगे यहाँ पे टूल्स के साथ कैसे आपको माइन करना है। तो सबसे पहले तो alien worlds पे आपको wax अकाउंट चाहिए। wax अकाउंट आपने अगर नहीं क्रिएट किया है तो इजीली क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। आपके सामने एक डैशबोर्ड स्क्रीन आएगा, यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस होंगी स्टेकिंग की, मैनेज लैंड की, अगर आपके पास लैंड है, थंडरडोम ये जो अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है, और ये है mining का टैब।
इन्वेंट्री में जाके देखेंगे तो जितने भी टूल्स आपके पास हैं, जो भी इक्विपमेंट आपके पास है, वो यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको एटलीस्ट एक टूल चाहिए mining स्टार्ट करने के लिए। तो जैसे मेरे पास अभी है यहाँ पे स्टैंडर्ड शवल, स्टैंडर्ड शवल जैसे मैंने आपको दिखाया अभी सिर्फ दो सेंट में मिल रहा है। तो अटोमिक हब से जाके आप सबसे पहले यहाँ पे स्टैंडर्ड शवल खरीद सकते हैं। यहाँ पे जाएंगे टूल्स में, अटोमिक हब में alien worlds मेक श्योर करिए कि सिलेक्ट करिए कि ये है कलेक्शन, और यहाँ पे स्टैंडर्ड शवल आपको मिल जाएगा पॉइंट वन लैक्स के अंदर। एक बार आपके पास टूल आपके वॉलेट में आ गया, उसके बाद ऑटोमेटिकली आपको ये दिखा देगा आपकी स्क्रीन में इक्विपमेंट के अंदर। तो अभी क्योंकि गेम का फेज़ वन है तो अभी सिर्फ इक्विपमेंट पे ही फोकस करिए और किसी चीज़ पे आपको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें अभी अंडर डेवलपमेंट है, अभी तक यहाँ पे डेवलप नहीं हुई हैं, इसको आप अभी यूज़ नहीं कर सकते। अभी सिर्फ इक्विपमेंट यूज़ करके आप mining कर सकते हैं। तो आपने एक बार इक्विपमेंट परचेज़ कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है, एक बटन आएगा नीचे इक्विप का, इक्विप कर देंगे, यानी कि आप इस टूल के साथ यहाँ पे mining स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास लैंड है तो आप जाके देख सकते हैं यहाँ पे लैंड वाले टैब में, ये आप देख सकते हैं ये मेरी लैंड है और इसकी जो भी सेटिंग्स हैं, कमीशन रेट्स वगैरह हैं, वो सारे के सारे आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पे सेट करी हुई है कमीशन 8.88। जो स्टैंडर्ड अगर आप लैंड लेते हैं तो उसकी 20% कमीशन होती है। ये आप देख सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ये रेयरिटी जो है इस लैंड की रेयर है, इसीलिए ये ज़्यादा एक्सपेंसिव है। ये इसके Co-ordinates हैं, तो आप चाहें तो मेरी लैंड पर आके माइन कर सकते हैं। अगर आप मेरी लैंड पे यहाँ पे माइन करते हैं तो फ़िलहाल ये 8.88% यहाँ पे कमीशन है लैंड की। इसको मैं आज और कम कर देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ सिर्फ और सिर्फ 5%। तो सिर्फ 5% कमीशन लगेगी अगर आप मेरी लैंड सेलेक्ट करके यहाँ पे माइन करते हैं। तो गेम ऑफ बिटकॉइंस कम्युनिटी के लिए एक तरीके से गिफ्ट समझिए, क्योंकि ये one of the lowest commission है जो मैं यहाँ पे लैंड में ऑफर कर रहा हूँ। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप गेम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपकी पॉकेट में यहाँ पे ज़्यादा TLM आएगा, क्योंकि जो मेरी लैंड की कमीशन है वो सिर्फ यहाँ पे 5% है। अब देखते हैं यहाँ पे mining कैसे करनी है। तो यहाँ पे आप जाएंगे अपने होम स्क्रीन पे, आपने टूल एक बार यहाँ पे इन्वेंट्री में जाके ख़रीदा है, उसको इक्विप कर दिया है। उसके बाद जाएंगे होम स्क्रीन पर और यहाँ पे आपको क्लिक करना है माइन। अब माइन क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाएगा कि आप कौन सी लैंड पे यहाँ पे माइन करना चाहते हैं, क्या, क्या आपके पास टूल है। तो लैंड अगर आपको चूज़ करनी है, अगर आपको मेरी लैंड सेलेक्ट करनी है तो आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा सेलेक्ट में या चेंज में, जो भी आपको ऑप्शन दिख रही है। उसके बाद आपको सबसे पहले प्लैनेट सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो 4-5 प्लैनेट्स हैं alien worlds में, हर एक की डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंड है। जो मेरी लैंड आपको मिलेगी वो मिलेगी इस प्लैनेट पर, जो है Veles. और Veles पे जब आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे करेंगे सेलेक्ट प्लैनेट, इसके बाद आपको यहाँ पे Co-ordinates दिख रहे होंगे। जैसे ही आप यहाँ पे माउस लेके जाएंगे अपना, तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिख रही होंगी कि कौन सी लैंड पे आप माइन करना चाहते हैं। तो मेरी लैंड के Co-ordinates जो हैं वो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिखे हुए हैं, आपको बस जाके सेलेक्ट करना है। वो है ये 2610। तो इसको जब आप सेलेक्ट करेंगे, फिलहाल यहाँ पे 8.88% दिखा रहा है क्योंकि ये अपडेट नहीं हुआ है, बट जैसे आप देखेंगे तो ये 5% हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे बस क्लिक करना है येस लेट्स माइन हेयर पर।
तो बस यही आपको करना है, आपकी लैंड यहाँ पे सेट हो जाएगी, आपका टूल यहाँ पे सेट हो गया। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पे माइन पर। अब mining कंप्लीट होने के बाद जिसमें 10 से 15 सेकंड लगने चाहिए, उसके बाद आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है क्लेम पर। और क्लेम के बाद आपने जितना भी TLM क्लेम किया होगा, जितना भी माइन किया होगा, वो यहाँ पे आपके बैलेंस में आ जाएगा, TLM अनस्टेक बैलेंस में। ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक टाइमर चल रहा है, यानी कि आप अगला माइन कितनी देर में कर सकते हैं। तो ये जो टाइमर है ये डिपेंड करेगा कि आप किस लैंड पे माइन कर रहे हैं, आप क्या टूल्स यूज़ कर रहे हैं। जितने आप हैवी एडवांस टूल यूज़ करेंगे उतना ही ये टाइमर ज़्यादा होगा। मैंने बहुत सिंपल सा टूल यूज़ किया है, इसलिए यहाँ पे टाइमर बहुत कम है। एक दो मिनट के अंदर ही मैं दोबारा से यहाँ पे माइन कर सकता हूँ। जितनी बार मैं माइन करूँगा उतने ही ज़्यादा मैं यहाँ पे TLM अर्न करता रहूँगा और ये मेरे अनस्टेक्ड बैलेंस में यहाँ पे आते रहेंगे। अब यहाँ पे फ़िलहाल स्टेकिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि वो फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट नहीं हुई है, बट जब स्टेकिंग इंप्लीमेंट हो जाएगी तो उसके बाद आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिलने लग जाएंगे जो भी आप TLM माइन करके स्टेक करते हैं। तो ये है तरीका यहाँ पे माइन करने का। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कौन सा टूल आप सेलेक्ट करें, कहाँ पे आप जाके माइन करें, क्योंकि वही इस गेम का क्रूशियल पार्ट है। उसी को आइडेंटिफाई करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बट वो इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि जो मैं आपको टूल्स दिखाऊंगा उससे आप आसानी से समझ जाएंगे कि आप किस टूल में इन्वेस्ट करें, कहाँ पे जाके माइन करें और आपको उसका रिटर्न जो होगा वो कितनी दिनों में मिलेगा, कितनी जल्दी मिलेगा, वो सब चीज़ें आप इन टूल्स की मदद से कर पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो इन्वेंट्री में जैसे आप देखेंगे जो टूल्स हैं, यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर एक यहाँ पे फिगर लिखी हुई है, बॉटम लेफ्ट पे है, बॉटम राइट पर है और बीच में यहाँ पे लिखा हुआ है चार्ज टाइम। तो इसके लिए यहाँ पे एक ग्राफिक है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो हर एक लैंड पे, हर एक टूल में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो फिगर्स लिखी हुई हैं इनका अलग अलग मतलब है। जो सबसे टॉप लेफ्ट पर जो है फिगर है वो है mining रिवॉर्ड। तो जितना ज़्यादा यहाँ पे mining रिवॉर्ड होगा उतने ही ज़्यादा आपके TLM ज़्यादा माइन करने के यहाँ पे चांसेस होंगे। उसके बाद जो यहाँ पे बॉटम लेफ्ट पे फिगर है वो है प्रूफ ऑफ वर्क कैलकुलेशन, यानी कि आपको माइन करने में कितना टाइम लगेगा। ये फिगर उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि थोड़ा सा डिले भी हो पर फिर भी आप माइन कर पाएंगे। आपको जो मेन दो चीज़ें देखनी है वो है एक तो राइट साइड वाली जो अमाउंट है और जो टॉप लेफ्ट का वाला अमाउंट है। तो mining पे अगर आप ज़्यादा फोकस करना चाहते हैं तो टॉप लेफ्ट वाला जो अमाउंट है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि वही आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम TLM प्रोड्यूस करके देगा, लैंड पर भी और टूल में भी। और जो यहाँ पे बॉटम राइट साइड पे जो अमाउंट है वो है आपका चांस ऑफ एन NFT। तो कई बार ऐसा होता है कि जब आप माइन करते हैं तो साथ ही साथ कुछ NFT भी आपको ड्रॉप हो जाते हैं, यानी कि TLM तो आप माइन करेंगे ही, बट साथ ही साथ एक ना एक कोई NFT आ जाएगा, चाहे वो गेम का होगा चाहे वो किसी और का होगा, NFT भी आपको मिल सकता है। और ये जो नंबर है ये डिपिक्ट करेगा कि लक फैक्टर क्या है आपका उस माइन में NFT मिलने का। तो ये नंबर जितना बड़ा होगा बॉटम राइट कॉर्नर पर, उतनी ही ज़्यादा आपको अगली माइन करने पे NFT मिलने के चांसेस ज़्यादा होंगे। इसके बाद जो फाइनल इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पे आपको ध्यान देना है वो है चार्ज टाइम। चार्ज टाइम क्या है कि एक माइन करने के बाद दूसरा टाइम आपको mining का कब मिलेगा, जो ऊपर मैंने आपको काउंटडाउन दिखाई थी एक मिनट दो मिनट, या कई बार ये घंटों तक हो सकता है, पाँच घंटे छः घंटे। जितने आप पावरफुल टूल्स यूज़ करेंगे, जो भी लैंड आप माइन करेंगे उसमें क्या चार्ज टाइम होगा, उसका क्या मल्टीप्लायर होगा, वो सब कैलकुलेट करके आपको एक टाइम अलॉट होगा कि आप नेक्स्ट माइन कितनी देर बाद कर जाएंगे। अब यहाँ पे आपके पास स्ट्रैटेजी आपकी सोचने वाली ये है कि आप क्योंकि 24 घंटे यहाँ पे माइन नहीं कर सकते, हर एक दो मिनट बाद माइन नहीं कर सकते, तो आपको टूल सेट जो है वो अपना ऐसा बिल्ड करना है, खासकर उस टाइम पर जब आप रेगुलरली नहीं माइन कर सकते, कि आप एक बार छोड़ दिया आपने उसको माइन करके तो छः घंटे बाद ही आप जाके दोबारा माइन करें। जैसे कि रात के टाइम आपने एक बार माइन कर दिया, उसके बाद छः सात घंटे बाद आपको दोबारा माइन करने का चांस मिले, और सुबह के टाइम आप कोई दूसरा टूल यूज़ कर सकते हैं जो आपको जल्दी जल्दी माइन करके दे रहा है। तो ये कुछ स्ट्रैटेजी है जो आप अपने हिसाब से अपने हिसाब से टूल्स चूज़ करेंगे ताकि आप कब कब माइन कर सकते हैं वो अपने टाइम के हिसाब से आप सेट करें। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कौन से टूल्स आपको सेट करने चाहिए और उनके क्या चांसेस हैं आपको यहाँ पे रिटर्न देने के। तो उसके लिए यहाँ पे एक एक्सेल शीट है जहाँ पे सारे टूल्स लिखे हुए हैं, उनके सारे एट्रीब्यूट्स लिखे हुए हैं और साथ ही साथ बताया हुआ है कि उनका चार्ज टाइम कितना है, उनकी TLM mining एफिशिएंसी कितनी है और वहाँ पे NFT लक फैक्टर क्या है। तो यहाँ से आप अगर फोकस करना चाहते हैं कि आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम TLM मिले एक टाइम माइन करने पर, तो इस कॉलम पे आपको ध्यान देना है। यहाँ पे जिस टूल की मैक्सिमम से मैक्सिमम एफिशिएंसी होगी TLM mine करने की, वो आपको हर माइन पर ज़्यादा से ज़्यादा TLM ला के देगा। तो स्टैंडर्ड शवल जो हमने यूज़ किया है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे उसकी एफिशिएंसी जो है वो है 40%, जबकि कुछ टूल्स की यहाँ पे आपको दिख रही है 85% की एक टूल की यहाँ पे है 100%। तो 100% का मतलब ये नहीं है कि आपको हमेशा ही ये ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न देगा। यहाँ पे एक प्रोबेबिलिटी है कि आपको ज़्यादा चांसेस होंगे अगर आप ये वाला टूल यूज़ करते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम रिटर्न आपको ला के दे। अब कितने TLM आप माइन करते हैं वो सब कुछ डिपेंड करता है कितने प्लेयर्स एक्टिवली उस प्लैनेट पर माइन कर रहे हैं, कितने प्लेयर्स खेल रहे हैं। तो ये कोई फिक्स्ड अमाउंट नहीं है कि आपने ये वाला टूल यूज़ किया तो आपको हमेशा उतना ही अमाउंट मिलेगा। जब मैंने गेम स्टार्ट किया था यूज़ करना तो उस टाइम पे मुझे एक माइन पे 500 TLM भी मिलते थे, बट आज वही रिड्यूस होके 0.51 या 2-3 TLM तक ही रह गए हैं। डेफिनेटली आप हाई स्ट्रेंथ के टूल्स अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा क्योंकि आप ज़्यादा TLM mine कर पाएंगे। तो ये आप डेफिनेटली एक्सेल शीट यूज़ करिए अपना टूल ढूंढने के लिए कि कौन सा टूल आप यूज़ करेंगे तो आपको कितनी यहाँ पे एफिशिएंसी होगी। बट इससे भी अच्छा टूल यहाँ पे ये है कि बिना कुछ इन्वेस्टमेंट किए आप पहले से ही अपना पूरा का पूरा सेट तैयार करके रख सकते हैं पहले से ही जो भी आप टूल सेलेक्ट करते हैं देख सकते हैं कि आपको कितना एफिशिएंटली वो TLM या फिर अगर आपका फोकस NFTs के ऊपर है तो उतना एफिशिएंटली आपको माइन करके देगा। उसके लिए यहाँ पे एक कैलकुलेटर टूल है, यहाँ पे आप लैंड से लेकर टूल्स तक सब कुछ सेट करेंगे तो आपको वो दिखा देगा कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है टूल ख़रीदने की वो वर्थ वाइल है कि नहीं। तो ये सारे टूल्स और जो स्प्रेडशीट है उसका लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब इस टूल को यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करनी है लैंड। तो मान लीजिए आप मेरी लैंड पर जाके माइन कर रहे हैं, तो मेरी लैंड का जो नाम है वो है स्मॉल आइलैंड। स्मॉल आइलैंड मैंने यहाँ पे कर दी सेट, तो ये आ गई स्मॉल आइलैंड। यहाँ पे दिखा रहा है कि लैंड मल्टीप्लायर कितना है और बाकी एट्रीब्यूट्स क्या हैं। दूसरा टूल मान लीजिए मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे स्टैंडर्ड ड्रिल। अब स्टैंडर्ड ड्रिल यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो ये मैंने आके सेट कर दिया। अगर आपके पास एक ही टूल है तो एक ही रहने दीजिए, अगर आपके पास तीन टूल्स हैं तो तीन टूल सेट कर सकते हैं। तो जैसे ही यहाँ पे आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखा देता है कि आपका चार्ज टाइम जो होगा वो कितना होगा स्टैंडर्ड ड्रिल यूज़ करते हो, यानी कि एक बार यूज़ करेंगे उसके बाद आपको 252 सेकेंड यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो mining पावर है, जो एफिशिएंसी है वो है तीन परसेंट। तो यहाँ पे दो चार टूल्स और सेट करके देखते हैं। तो एक बार फिर से हम यहाँ पे स्टैंडर्ड कैपेसिटर यहाँ पे सेट कर देते हैं। उसके बाद हम सेट कर देते हैं यहाँ पे और एक्सकवेटर या फिर एक्सो ग्लव्स अगर हम करते हैं यहाँ पे, तो इससे आपको पता लग गया कि आप ये ये टूल अगर सेलेक्ट करेंगे तो आपके जो mining एफिशिएंसी है वो कितनी है, टोटल आपको चार्ज टाइम कितना लगेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बेसिस पे आप यहाँ पे डिसीजंस ले सकते हैं कि आपको इस पर्टिकुलर सेट ऑफ टूल्स पे इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना। जो भी आपको टूल पसंद आता है आप जा सकते हैं एटॉमिक हब पर और यहाँ पे आके सर्च करके आप उसको परचेज कर सकते हैं। तो ये है वो दो सिंपल से टूल्स जो आप यूज़ कर सकते हैं, अपना सेटअप क्रिएट कर सकते हैं। कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, टूल खरीदना है कि नहीं, ये आप खुद डिसाइड कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आप कब कब mining करते हैं और आपको कितना रिटर्न चाहिए। तो समरी में एक सिंपल सा फोकस है, आपको बस बेसिकली लैंड सेलेक्ट करनी है और साथ ही साथ एक टूल सेलेक्ट करना है जो आपको mining करके देगा। उसको आप एटॉमिक हब से खरीदिए, अपने इक्विपमेंट में ऐड करिए और बस माइन करते रहिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस टाइप के अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो ज़रूर कमेंट्स में मेंशन करिए। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए जहाँ पे आप डस्ट mining कर सकते हैं, wax में उसको कन्वर्ट करके आप अपना wax का बैग जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.